अक्सर आपने चाय की टपरी या फिर पान गुटखे की टपरी तो देखी होगी, लेकिन क्या इंदौर के मल्हारगंज क्षेत्र की एक अनोखी टपरी देखी जो जूस की टपरी है, जहां बेल का शरबत मिलता है। जी हाँ, ये वही बेल है जिसे बिल्ला का शरबत भी कहा जाता है। लोग यहाँ दूर दूर से आलीशान गाड़ी से आते हैं और ठंडा ठंडा कुल कुल शरबत पीते हैं और गर्मी के दिनों में यहाँ अधिक भीड़ उमड़ती है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों का मानना है कि गर्मी के मौसम में बेल का शरबत काफ़ी फायदेमंद होता है। बेल का जूस पीने में इतना स्वादिष्ट लगता है जो सेहत के नज़रिए से भी उतना ही फायदेमंद है। इंदौर के जिंसी चौराहे के पास एक टपरी नुमा दुकान इस बेल के शरबत के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ गर्मी के दिनों के अलावा भी यहाँ शरबत मिलता है। ये आप देख सकते हैं, ये बाबा है जिनका नाम विकास है और ये बेल का शरबत बना रहे हैं। पहले इन्होंने बिल्ले को तोड़ा, ब्रेक किया, उसके बाद में उसके अंदर से गुदा निकाला और उसको धीरे धीरे पूरी तरीके से निकाल लिया गया। अब इसको अपने हाथों से पूरी तरीके से इसे मिक्स किया जाता है। मिक्स करने के बाद इसमें पानी डाला जाता है, फिर पूरी तरीके से गूदे को और छलनी में डालकर उसे छाना जाता है और जो रस निकलता है उसको और पानी डालकर फिर इसी तरह पुनः तीन से चार बार प्रक्रिया की जाती है, तब जाकर निकलता है बिल्ले का जूस। बाद में इसमें शक्कर डाली जाती है और बर्फ़। लो, हो गया आपका बिल्ले का जूस तैयार। जी हाँ, लेकिन ये जितना सुनने में आसान है, दिखने में आसान है, लेकिन बनने में उतना आसान नहीं है। ये बाबा जो बनाते हैं काफ़ी मेहनत करते हैं। एक बिल्ले का जूस बनाने में या एक बिल्ले से जूस निकालने में तकरीबन एक घंटा लगता है, क्योंकि उसे बार-बार हाथों से मिक्स किया जाता है। खास बात यह है कि हाथों से बनाया हुआ बिल्ले का जूस इंदौर में एकमात्र जगह मिलती है जिंसी चौराहे पर, जो काफ़ी फेमस है। और इस जूस की कीमत मात्र दस रुपये है। खास बात यह है कि बच्चों के लिए पूरी तरह निःशुल्क है बिल्ले का जूस।
हाँ, ये बिल्ले का जूस मैं दो साल से लगभग इन दादा के यहाँ पे आ रहा हूँ और पी रहा हूँ। ये हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा रहता है और ठंडक रखता है पेट में और बच और बच्चों के लिए भी बढ़िया रहता है।
आपका नाम?
ये हमारी दुकान तीन साल हो गए हमको चलाते चलाते बिले के जूस की दुकान। यहाँ पे लोग दूर दूर से आते हैं। पूरे इंदौर में एकमात्र दुकान है इसकी।
मैं
इसको बनाने में करीबन करीबन आधी पौन घंटा लग जाता है। हमारे वहाँ हाथ से बनता है।
अच्छा,
मिक्सर में कड़वा हो जाता है ये।
किस दिन भर में कितने गिलास चले जाते हैं
अंदाज़ा इसे लगाएँ तो आठ सौ नौ सौ गिलास हो जाते हैं।
और पर गिलास कितने रुपए देते हैं आप?
दस रुपये गिलास है, आधा गिलास और हम ऊपर देते हैं, डेढ़ गिलास पौने दो गिलास हो जाता हैगा। हर इंसान को पिलाते हैं।
और बच्चों के लिए?
बच्चों के लिए निःशुल्क सेवा आएगी।
ठीक, आपका नाम?
पीयूष शर्मा।